हेलो बच्चों, आज के इस एपिसोड में स्वागत है। आज की कहानी है सुनसान रास्ता। तो शुरू करते हैं बिना देरी के। गांव से शहर जाने वाली एक सुनसान सड़क पर रात का अंधेरा छा चुका था। चांदनी रात में सड़क पर एक अकेली कार धीमी गति से चल रही थी। कार में एक युवक रवि और उसकी बहन सुषमा बैठे थे। वे दोनों अपने मामा के घर से लौट रहे थे। अचानक कार के इंजन में अजीब सी आवाज आने लगी और फिर कार रुक गई। रवि ने गाड़ी से उतरकर इंजन की जांच की, लेकिन समस्या समझ नहीं आई। उसने सुषमा से कहा,
तुम यहीं रुको, मैं कुछ मदद लाने की कोशिश करता हूं।
सुषमा ने हामी भरी, लेकिन उसकी आंखों में डर साफ झलक रहा था। रवि कुछ दूर ही चला था कि उसे सड़क के किनारे एक पुराना टूटा फूटा मकान दिखा। उसने सोचा,
शायद यहां कोई मदद मिल जाए।
उसने दरवाजा खटखटाया, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। उसने धीरे से दरवाजा खोला और अंदर झांका। अंदर घना अंधेरा था, बस एक छोटी सी लौ जल रही थी। अचानक एक बूढ़ा आदमी सामने आ गया। उसकी आंखों में अजीब सी चमक थी। उसने पूछा,
तुम कौन हो और यहां क्या कर रहे हो?
रवि ने स्थिति समझाई और मदद की गुहार लगाई। बूढ़े आदमी ने मुस्कुराते हुए कहा,
मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूं, पर पहले तुम्हें मेरा एक काम करना होगा।
रवि ने न चाहते हुए भी हामी भरी। बूढ़े आदमी ने कहा,
इस जंगल में एक पुराना मंदिर है। वहां जाकर एक दीपक जलाओ और वापस आओ।
रवि ने सोचा, ये काम तो आसान है, और चल पड़ा। जंगल में कदम रखते ही रवि को महसूस हुआ कि ये उतना आसान नहीं जितना उसने सोचा था। रास्ते में हर जगह से अजीब आवाजें आ रही थीं। उसकी दिल की धड़कन तेज हो गई। थोड़ी दूर चलने के बाद उसे मंदिर दिखा, लेकिन मंदिर के गेट पर एक विशाल सांप बैठा था। रवि ने हिम्मत जुटाई और धीरे धीरे सांप के पास गया। उसने देखा कि सांप ने रास्ता छोड़ दिया है। वह तेजी से मंदिर में दाखिल हुआ और दीपक जलाया। दीपक जलाते ही मंदिर में एक हल्की रोशनी फैल गई। उसी समय मंदिर के कोने में रखी एक मूर्ति से आवाज आई,
रवि, तुमने सही रास्ता चुना है। जाओ, तुम्हारी मदद हो चुकी है।
रवि तेजी से वापस लौट आया और बूढ़े आदमी को दीपक जलाने की बात बताई। बूढ़े आदमी ने मुस्कुराते हुए कहा,
अब तुम वापस जाओ, तुम्हारी कार ठीक हो चुकी है।
रवि ने धन्यवाद कहा और जल्दी जल्दी वापस गाड़ी के पास पहुंचा। सुषमा ने देखा कि रवि के चेहरे पर संतोष की मुस्कान थी। उसने पूछा, क्या हुआ? रवि ने सब कुछ बताया और गाड़ी स्टार्ट की। कार बिना किसी समस्या के चल पड़ी। जैसे ही वे दोनों गांव की सीमा पार कर रहे थे, रवि ने देखा कि वह पुराना मकान और वह बूढ़ा आदमी दोनों गायब थे। उसने सोचा, क्या ये सब एक सपना था? लेकिन उसकी बहन ने मुस्कुराते हुए कहा,
कभी कभी अनजानी राहें हमें सच्चे जीवन के सबक सिखाती हैं।
रवि ने गहरी सांस ली और कार तेज गति से चलाने लगा।
उस रात की घटना ने उन्हें जीवन का एक महत्वपूर्ण पाठ सिखाया, साहस और विश्वास की शक्ति। तो बच्चों, आज की कहानी कैसी लगी? आज के लिए बस इतना ही। कल फिर नई कहानी के साथ हाजिर हो जाएंगे। Bye bye.